हाई फ्रेंड्स हम आपको होटल के जिसाद चिकेन पकोड़ा किस तरह बनाते हैं हम आपको बना के दिखाने वाले हैं आप चाहिए अपने घर में बना सकते हैं इस तरह होटल के जिसाद चिकेन पकोड़ा देखिए बिल्कूल होटल के जिसे हमने बनाया है डेकोरेट भी पैला दालेंगे सबसे पहले अदर्वासन का पेस्ट चाहिए चाहिए ये कि या, कि एक जम से विर्ची पाउडर कि उसकी बात है न हम इसमें जीरा पोडर एक जमस डालेंगे चाय के चमच में एट ब्लाक पेपर है इसा जीरा पौरर पढidad कई ब्लाक पेपर हाप जम से चाय के चमच में आप Namak नमाट मत्षाह के चाय के चमशें थोड़ा सा बड़ा है देख सकते हैं एक चमश वाद हैं चाहिजी चुली चाहलें से चुछ तो बीश्याथ चील चाहिजी चाह से लीक चोय चाहलें ब्लाक है। बया ह Spring happy एक चीली साउस जा लें गरा च्छील के चमश में एक चमष टामाटर सॉस डालेंगे चाय इक स्टील के चमष में अब धन्या पतर को हम छोटे-छोटे पीश करके इसमें डालेंगे देखिए धन्या पतर को अमने इसमें डाला है हम इसमें थोड़ा कम-कम मसाला इसलिए डालते हैं क्यूंकि हमारा सामन जो है chicken शिफ 200 ग्राम क आगे दौरे ही पेला पैकेट है चीकेन मसाला है हमने इसमें डालेंगे चीकेन पकोड़े के लिए चीकेन मसाला जाए पी ऒखेंगे तो तोो तो क्योंगि दाल सकते हैं कम बना है इसलिए हम कौन फ्रॉ cier एक कट्रक र काच को छटे वाले कोट्र में डाले हैं ऐक वाद कॉट्र्क वाज कर पर कोट्र कि अबम अदरक शोब लगा पर अम दरक कूछ खे λέशने में इस तरह घीस के डालने वाँ चाइब क्योंकि ज़्यादा टेस्ट आएगा उससे आम अधरक एकदम बहुत टेस्टी जीनिस है कोई भी रेस्टीपी पे डालो तो वो टेस्ट लिया आता है देखिए हम इसको गांस की इस तरह डालेंगे भी देखिए देल दिया अब सब साम AA पाद गया है अब स्थरिप रंग डालना बाकी है दीकिए अनूजय रंग रेट कलर का रेट कले डू डाले तो अच्छ़ा लगता है रेट कलर का पकोरा निखलेंगा रेट कलर हम डाल देंगे कॉंटिटी हिसाब से कलर डालेगा वरना ज्यादा पड़ जाए तो बहुत ज्यादा रंग हो जाएगा खोन के जैसा नाचर आएगा कम डालें तो ठीक बराबर आएगा कि अब सब कुछ हमने डाल दिया आप इसको हमें ऐसी तरफ फेड़ देंगे दिखें हमने फेड़ दिया उसको हम पांच मिनट के लिए रख देंगे कि थोड़ा मसाला मीज अंदर गुज है अब हमें गैस में कराई चड़ाए हैं देख सकते हैं नाने श्टिक कराई है अब हम करेंगे कराई में थोड़ा सा पानी रच चुका है इसलिए हम इसको थोड़ा हीट होके सुकने देंगे पानी को क्योंकि तेल पड़े तो वो चड़ चड़ होके फटकने लगेगा इसलिए इसलिए हम थोड़ा दर इसको गरम होने देते हैं ची तरह गरम हो चुका है हम इसमें तेल ड्रील डालेंगे आप हमने रिफाइन ओल का इस्तिमाल किया है आप चाहिए तो से अंफ्लाव भी ओल कर सकते हैं कि देखिए तेल हीट होने तक का गैस हाई लेबल में रखते हैं देखिए तेल हीट होके आ रहा है हमने दो चमाच ले लिए है जाली चमाच इसको बोलते हैं एक बड़ा साइच एक सोटा साइच का कि देखिए तेल हीट हो रहा है अब हम इसमें एक चिकेन कपीश डाल के देखेंगे पकोड़ा बनाने के लिए जो तेल गरम हुआ है कि नहीं टेस्ट करने के लिए एक पीश डाल के फास्ट देखते हैं देखिए अब हम इसमें डाल के देखते हैं कि गरम हुआ है नहीं देखिए तेल गरम पक चुका है अब हम एकक करके सब इसमें पकोडा छोड़ देंगे चिकिन कपीस पकोडा बनाने के लिए देखिए हमने साप एक साथ में छोड़ दिया है इसको हम थोड़ा नीचे से फिराएंगे क्योंके लग ना जाए देखिए छोटे चमजबा चोटे वाले जाली चमजबा हम फिराएंगे थोड़ा थोड़ा के लग ना जाए लग जाए तो फिर वेस्ट हो जाएगा ना. देखे, ए थोड़ा-थोड़ा पक्ग आ रहा है. ए अच्छी तारा पक जाए तो एकदम लाल कलर आ जाता है. एभी थोड़ा खच्चा है. हम इसको धीरे-धीरे से उल्टाएंगे. इसे धीरे धीरे पल्टाएंगे, थोड़ा दिखो हमने सब कुछ पल्टा दिया है। बरावर से फीर हो रहा है। देखे देखे एकदम रेड़ कलर आचुका है इसमें। देखे ये रंग डालने के वज़़े से ही कलर राया है रेड़ कलर। देखिए पूरा ची तरह पक चुका है अब हम इसको निकाल देंगे अब इसको बड़े चमज में निकाल देंगे बड़े जाली चमज में तेल निकालने के लिए देखिए यह बड़ा वाला है थोड़ा हम इसमें इसको निकाल देंगे देखिए हम सब इसमें निकाल लिए तेखिए गिर्यार है कि आप अपु सीचे बिदेगा गिर्या इए उठाए और और भूगेंग फोर सबस्ता टेल हो दिखिए कैसे बिदागेंगे हम इसको एक प्लेट में डालेंगे देखिए इसको डेकुरेट करना है कैसे डेकुरेट क हंघ हैं एक प्यास दूस नाम नहीं सब्सेंट है तो कि एक प्यास काट दिया है दो खेत जाने को धूरो है हैं कि अ suspense क्यूंआ लकिया जैसा प्यांच कर दबर देखिये लच्छा कर जो कि た थोड़ा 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 जालने के तामाटर शॉस घटामाटर शॉस एकया हुआ घश्ञंरे और वेड़ा इसमें वर हम फुन को थाऊ मेड़ने के दिआए बाल पड़ी है reflect सकते हैं आप चिकेन पकड़ा विल्कुल तयार है होटल के जैसा तो इसी तरह हमारे वीडियो को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राब कीजिए और वेल आइकन भी दबा दीजिए सबसे पहरे हमारा वीडियो देखने के लिए